So guys, माल लीजी आप WhatsApp में आपके दोस्तों के साथ फोटो से यार कर रहे हैं और उस फोटो उस आपके दोस्ते पास इस तरीके से सेंड होता है और आप चाहते हैं कि उस टाइप पे आपके जो फोटो है वो WhatsApp में इस तरीके से सेंड ना हो क्योंकि इस तरीके से अगर सेंड होंगे WhatsApp में तो आपके जो फॉटो है उसके प्राइविसी जो है वो देख हो सकते हैं आप चाहते हैं कि आप जो फॉटो सेंड करते हैं उस फॉटो में पास्वार्ड लगाके पीडियेफ फाइल बनाके उस फॉटो को आपके दोस्तों के साथ सेयर करें एंड आपका जो पास्वार्ड है वो फोन करके आप बता सकते हैं आपके दोस्तों के साथ कि यह जो PDF है इसका पास्वार्ड यह है आप इस पास्वार्ड को डाल दो एंड आप आपके जो PDF फाइल है उसको आप ओपन कर सकते हैं इमेज के साथ So guys, कैसे आप आपके image को PDF फाइल में convert करके कैसे password लगा सकते हैं याद सेपली उसको कैसे WhatsApp में send कर सकते हैं So बताएंगे इस वीडियो में So जानना हो तो वीडियो को एन तक जरूर देखना So नमस्का दोस्तों में रहोना को पीसे स्वागात करता हूं So guys, without wasting any more time, let's start this video with lots of fun So guys, इसको करने के लिए Simple सा एक application को आपको install करना है And जिसका download का जो direct link है और मैं आपको, आपके मेरा जो description box है उधर आपको मिल जाएगा So guys, ये एक 3 MB का एक software है एक application है इसको आप install करने लेंगे तो मुझे लगता है आपका फायदा बहुत होगा So guys, simple सा इस application को मैं open करता हूं And इधर जो plus बाला जो icon है इसमें click कर देता हूं एक permission देना पड़ेगा वो है आपके image का permission So guys, उसके बाद आप किसी भी image folder को open कर लिजिए open करने के बाद जिदना भी चाते हैं photos को select कर सकते हैं एक ही dump पे So guys, उसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा इधर उपर में एक done का option आ रहा है So guys, उसमें आप click कर दीजिए Click करने के बाद आप उपर में देख सकते हैं Right hand side में corner में दो वाला जो option है Second वाला जो option है PDF का है उसमें आप click कर सकते हैं Click करने के बाद इस तरीके से एक interface आ जाएगे हैं And इस interface में आप me वाला जो section है या sweet hut जो PDF का file का name आप रख सकते हैं रखने के बाद इधर जो password protection वाला जो option आप देख रहे हैं Second वाले option में इसको आपको enable करना है जब भी आप इसको click करेंगे इस तरीके से interface आपके सामने आ जाएंगे उसके बाद आप password set कर सकते हैं So password मैं देता हूँ love उसके बाद मैं open कर देता हूँ कुछ time लेगा उसके बाद इस तरीके से एक add आएगा पी application है इस लिए add आ रहा है एंड उसके बाद आपको suited वाले जो option है उसको आपका उसके पास बाजू में आप देख सकते हैं share वाला जो option है उसमें आप click कर दीजिए click करने के बाद इस तरीके से आपके share वाला जो भी account है हूँ आ जाएगा आप symbols of whatsapp को select कर लिजिए select करने के बाद जिसके भी account में चाहते हैं आप उसको send कर सकते हैं आपका जो file है वो send होता है देखिए guys send हो रहा है so इधर processing चल रहा है processing होने के बाद ये send हो जाएगा so guys send हो गया है के बाद क्या करना है आपका password जो है उसको आपको बताना है phone करके so guys बता दिया आपका जो friend है वो pdf file को open करेगा and उस pdf file जब भी open करेंगे इधर आपको password देने के लिए बोलेंगे so guys आप उसको password बता देना and उस password लगागा simple सा जो file है उसको open कर लेगा so guys इस तरीके से आप whatsapp में pdf के साथ password के साथ file send कर सकते है so guys वीडियो आच्छा लगे से वीडियो को लाइक करना share करना and इस चनल को subscribe करना मत भूलिएगा so guys जाते जाते एक ही बात बोलूँगा आओ मेरे चैनल पर ले जाओ गयान और जापो ट्रें इस चोन बाबा के नाम so guys till then जाए हिंद वन्द मात राम से नमश्का दोस्टे में से विद मैं चैनल and सुमाए next video